देखिए प्रस्ण है कि किसी वर्ग का किसी वर्ग का छेत्रफल हमको मालूम है क्या मालूम है सपोज करिए किसी वर्ग का छेत्रफल एक सो सेंटीमीटर स्क्वाइर है और आप से प्रस्ण पूछा जाए कि परिमाप क्या होगा परिमाप क्या होगा तो आप पहले से पढ़ चुके हैं वर्क का परिमाप बराबर क्या होता है चार गुने भूजा तो हमको पहले भूजा निकालना होगा तभी नहीं हम परिमाप निकाल सकते हैं तो देखिए छेत्र फल बराबर क्या होता है भूजा square क्या होता है भूजा square यह जिसे हम लोग क्या कहते हैं भूजा गुने क्या कहते हैं आपको जो छेत्र फल दिया हुआ है उसको यहां लिखते हैं एक सौका नहीं कि यहीं नहोगा यहीं निकालेंगे आपको छेत्फल क्या दिया हुआ है एक स्वा दिया हुआ एक स्वा क्या स्क्वाइर ने होगा छेत्फल क्या दिया हुआ है एक स्वा दिया हुआ छेत्फल की जगा लिख देंगे अब हमको भूजा इस्क्वाइर निकालना है krijने कंवा थीजसे हैं ढूजा स्कुरल निकालना है है, भूजा स्कुर्ण का mighty का मतलब हुआ कि भूजा ला है भूजा ले तोर दें इसका बर्गभ मूल निकालें तो कितना रहाए एक सौ का बर्मूल एस्क्वार का मतलब क्या होगा इधर भी तोरना है तो बर्मूल निकालेंगे अगर 10 गुने 10 कर देते हैं यहीं नहीं हो गया 10 गुने 10 तिधर क्या हो जाएगा भुजा गुने भुजा अर्थात एक भुजा बराबर क्या हुआ बराबर 10 cm क्या हो गया? 10 cm हमको क्या निकालना है? परिमाप निकालना है क्या निकालना है? परिमाप बराबर क्या बता है? 4 गुने? भुजा 4 गुने? भुजा 4 लिके और एक भुजा कितना हुआ? 10 कितना हो जाएगा परिमाप? 40 cm ध्यान रखना है कि जब भी वर्ग में छेत्रफल देगा वर्ग का छेत्रफल देगा तो यह तो एक का स्कॉयर होगा दो का होगा तीन का होगा चार का पांच का किसी न किसी का स्कॉयर ही होगा तमने भुजा कुने भुजा होगा कोई भी संख्या होगा यह बर्ग है इसकी ल यजा हुआ है 8 Cum 2 कितना है किसी यहां पर परिमाप कितना है किसी वर का परिमाप कितना है तो सा कर यह कि अच्छी सेंटीमेटर ए कितная है कितना सेंटीमेटर ए बराबर और शीए अरभा को सुथ्छ क्या होता है आब इसको भूजा कोम पुर्भ यहां रखेंगे तो चार गुना तेशतरफ क्या होगा बाग हो जाएगा असृ बटा क्या हो जाएगा चार काट देंगे कितना हो जाएगा इस परकार से भुजा निकल जाएगा तो छेत्रफल निकाल लीजेगा मतलब एक पता है तो उसी सुत्र को तोर कर आप निकाल सकते बात समझ में आ गया इस परकार से परिमाप दिया रहे छेत्रफल दिया रहे तो भुजा भी निकाल सकते हैं छेत्रफल भी निकाल सकते हैं इ इसी में जो खर्च दिया रहेगा उसको गुना कर देजेगा खर्च दिया रहेगा तो गुना कर देज़ेगा